अस्सलाम वालेकुम। जी व्यूअर्स, आपने fuel की प्राइसेस तो जो नोटिफिकेशन आया है वो तो आपने देख लिया होगा। एक ही हफ़्ते में दो बार प्राइसेस बढ़ चुकी हैं तीस तीस रुपये, जो कि अप्रॉक्सीमेटली चालीस परसेंट बनता है, जिससे आपके जो fuel कॉस्ट है वो एकदम बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर जाएगी। ये प्राइस तो गवर्नमेंट डिसाइड करती है, ये तो कंज्यूमर के हाथ में नहीं है, लेकिन हमारे हाथ में जो है वो ये है कि हम fuel की जो एफिशिएंसी है वो कैसे बेहतर कर सकते हैं, उस उससे ज़्यादा माइलेज किस तरह ले सकते हैं। मैं अभी honda city car में हूँ। ये मेरी अपनी गाड़ी आ, मैं लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल करके मैं आया हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं इससे अच्छी एवरेज कैसे ले रहा हूँ। ये मैं आपको अभी इसकी मीटर रीडिंग दिखाता हूँ। ये देखें, ट्वेंटी किलोमीटर पर लीटर। और मैं आपको इसमें जो मैंने ट्रैवल किया है इस जर्नी में वो भी मैं दिखा देता हूँ। छः सौ तेरह किलोमीटर मैंने ट्रैवल किया है और ये देखें ट्वेंटी किलोमीटर पर लीटर। और जो ये गाड़ी है ये नई नहीं है, 2016 मॉडल है honda city, और ये एक लाख चार हज़ार किलोमीटर गाड़ी चल चुकी है और फिर भी मैं इससे ये इतनी अच्छी एवरेज ले रहा हूँ। ये आप भी अपनी गाड़ी में ले सकते हैं। आ, आपको जस्ट करना ये है कि आपको गियर शिफ्ट जल्दी करना है, मतलब कि जो है ये आप लेफ़्ट साइड पे देख रहे हैं ये आरपीएम, ये जैसे ही ये टू थाउजेंड से ऊपर ये जाए और ट्वेंटी फाइव हंड्रेड की रेंज में, तो आपने नेक्स्ट गियर जो है वो आपने शिफ्ट कर लेना है। इससे क्या होगा कि इन जो इंजन है इस पर बर्डन ही आएगा और इंजन जो है वो आसानी से अपना काम जो है वो उतनी स्पीड जो है वो दे सकेगा, क्योंकि जितना गियर छोटा होगा उतना इंजन को ज़्यादा हैवी काम करना पड़ेगा, उसे ज़ोर लगाना पड़ेगा, तो वो ज़्यादा fuel जो है वो कंज्यूम करेगा। और दूसरा ये है कि आपने जो बेस्ट एवरेज जो है गाड़ी की वो इस रेंज में आती है सेवेंटी, एट्टी, नाइन्टी। यहाँ जब आप अपनी गाड़ी चलाएंगे आपको ज़्यादा जल्दी नहीं है, आप आराम से सफ़र करें। इस रेंज में जब आप गाड़ी चलाएंगे तो आपकी एवरेज बहुत अच्छी आएगी। जो ये मेरे पास शो हो रही है ये आप भी अपनी गाड़ी में अचीव कर सकते हैं। इससे आपकी fuel कंजप्शन जो है वो बहुत बेहतर हो जाएगी।
और क्योंकि जब आप चला के देखिएगा इस रेंज में, यहाँ सेवेंटी टू नाइन्टी की रेंज में, ये जो आरपीएम आपके हैं ये ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के राउंड अबाउट रहेंगे। ये बहुत अच्छी एवरेज देते हैं, क्योंकि जैसे ही जो है आरपीएम वो थ्री थाउजेंड से ऊपर जाते हैं तो आपके जो है वो जो fuel कंजम्पशन है वो एकदम गाड़ी में बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो आप अपनी fuel कंजम्पशन इसमें कम से कम रखें, आरपीएम कम रखें और जो स्पीड है वो लिमिट में रखें और एक स्टीडी वे में गाड़ी चलाएं। ऐसा नहीं है कि एकदम आपने आहिस्ता कर ली, ब्रेक दबा दी और एकदम तेज़ कर दी और फुल एक्सीलेटर दबा दिया। आप इसे एक स्टीडी मोड में चलाएं, देन आप अच्छी fuel average लेंगे और आपकी जो कॉस्ट है वो जो है जर्नी की वो भी कम हो जाएगी fuel की। होपफुली ये आपके लिए एक इंफॉर्मेटिव वीडियो होगी। काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। Thank you.